Hi everyone, my name is Aditi, welcome to my channel. ये वीडियो 10 Dumdaar Roj bole jane wale अंग्रेजी वाक्य की सीरीज का थर्ड पार्ट है। इसमें हम बहुत ही काम के 10 daily use English sentences की प्रैक्टिस करेंगे, वो भी बहुत कम समय में। तो मेरे साथ आप एंड तक बने रहिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। गाइस, हमने कभी ना कभी तो किसी के लिए ऐसा बोला ही होगा, जैसे ये लड़का सारे काम उल्टे पुल्टे करता है, मतलब बहुत मैसी है, कुछ भी ठीक से नहीं करता। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, सोचिए। गाइस, इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे this boy messes up whatever he does. This boy messes up whatever he does. ये लड़का सारे काम उल्टे पुल्टे करता है, जो भी करता है उल्टा पुल्टा ही करता है। इसको आप एक और तरीके से बोल सकते हो, जैसे this boy does all the work wrong. This boy does all the work wrong. जो भी ये लड़का करता है गलत करता है, उल्टा पुल्टा करता है। नेक्स्ट सेंटेंस इज, यह अंधा कानून है। फिल्मों में बहुत कॉमन है ये डायलॉग। गाइज, इसको इंग्लिश में बोलने के तीन तरीके हैं। फर्स्ट वाला तो बहुत ही कॉमन है, आपको भी पता होगा, this is a blind law. This is a blind law. इसके बाद वाले दो हो सकता है आपके लिए नए हों। पहला है this is a purblind law. This is a purblind law. और इसके बाद है this is a undiscerning law. This is a undiscerning law. तो अपना लोगों पर इंप्रेशन जमाइए और ब्लाइंड लॉ की जगह परब्लाइंड लॉ या फिर अनडिसर्निंग लॉ का यूज कीजिए। थर्ड सेंटेंस है, उसने खुद को हंसी का पात्र बना लिया। He made a laughing stock of himself. He made a laughing stock of himself. Laughing stock मतलब हंसी का पात्र, जिस पर हंसी आए, जिस पर सब हंसें। फोर्थ सेंटेंस इज, मेरी उससे बोलचाल बंद है, मतलब मैं उससे बातचीत नहीं करती, मेरी उससे बातचीत बंद है। I am not on speaking terms with him. I am not on speaking terms with him. तुम्हें ये बात अपने तक ही रखनी है, मतलब किसी को नहीं बतानी। You have to keep this matter to yourself. You have to keep this matter to yourself. Matter मतलब बात, टू योरसेल्फ मतलब अपने तक ही या फिर खुद तक। नेक्स्ट सेंटेंस इज, ज्ञान हमेशा काम आता है। Knowledge always comes in handy. Knowledge always comes in handy. Comes in handy ये एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है काम आता है। नेक्स्ट सेंटेंस इज, और प्रैक्टिस कैसी चल रही है? How is the practice coming along?
How is the practice coming along? वहीं अगर आपको किसी से पूछना हो कि और पढ़ाई कैसी चल रही है तो इसको कैसे बोलेंगे? How are the studies coming along? How are the studies coming along? Next sentence is, मुझे कुछ पैसों की सख्त ज़रूरत है। I am in dire need of some money. I am in dire need of some money. या फिर आप बोल सकते हो I badly need some money. I badly need some money. Last sentence for today is, मैंने भी यही सोचा था। गाइज इसको इंग्लिश में बोलेंगे even I thought the same. Even I thought the same. यहाँ पर द सेम का मतलब है वही, मतलब जो तुमने सोचा था मैंने भी वही सोचा था। इसको शो करने के लिए हम द सेम का यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर। So guys that's all for today. I hope आपके लिए लेसन काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। रोज़ इंग्लिश सीखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। चलिए अब मैं मिलूंगी आपसे कल इस सीरीज़ के फोर्थ पार्ट के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।